हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार दर्शकों, तहे दिल से स्वागत है आप सभी का हमारे बेहद खास प्रोग्राम jyotish gyan में। मैं हूं आपके साथ मोनिका ग्रोवर। हमेशा की तरह स्टूडियो में आज भी मौजूद हैं हमारे साथ हमारे बेहद खास मेहमान, जी हाँ, the famous palmist, astrologer and vastu expert professor Dharmendra Sharma ji. आइए उनका स्वागत करेंगे। नमस्कार सर।
नमस्कार
सर, जब भी हम हस्त रेखाओं के बारे में आपसे चर्चा करते हैं, कई बार हमने आपके मुख से पंचांगुली साधना के बारे में सुना है, तो आज जानना चाहेंगे कि पंचांगुली साधना होती क्या है और इसके लाभ क्या हैं।
जी। आइए दर्शकों, एक अद्भुत छिपे हुए रहस्य को आज आपके समक्ष हम प्रस्तुत करते हैं और ये रहस्य उजागर करते हैं। अनेकों बार बहुत साधकों ने इस प्रकार की साधना में समय-समय पर बहुत से योगियों से दीक्षा ली है और पंचांगुली जो साधना होती है ये अपने आप में एक बहुत बड़ी साधना होती है। आज हमारे अनेकों दर्शक शायद इस साधना के बारे में पहली बार सुन रहे होंगे कि ये साधना क्या होती है। साधनाओं में यक्षिणियों की साधनाएं हैं। हमने कर्ण पिशाचनी के ऊपर भी पूरा आपको समझाया था कि कर्ण पिशाचनी क्या होती है, इसको करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो समय-समय पर आपके ऐसे बहुत सवाल हमारे पास आते रहते हैं। कमेंट बॉक्स में आप बहुत अपनी राय हमें देते हैं कई बार, तो वो भी मानना आपका ज़रूरी होता है। अब चूंकि कुंडली विज्ञान और हस्तरेखा विज्ञान हमारा सब्जेक्ट है, हाथ की रेखाओं पर बहुत सारे एपिसोड हमने आपको सुनाए हैं, लेकिन हाथ की रेखाओं से ही संबंध रखती है ये पंचांगुली विद्या या साधना। अब होती क्या है, देखो, इंसान की कितनी उंगलियां? पांच। एक हाथ की तो पांच ही होती हैं। आपकी इन पांचों उंगलियों में और आपकी हथेली में एक विशेष प्रकार की देवी का वास होता है। अगर कोई इसको सिद्ध कर ले तो उसको भूत, भविष्य और वर्तमान, या यूं कह लें भूत, वर्तमान और भविष्य, तीनों काल का ज्ञान उस व्यक्ति को प्राप्त होने लगता है। कर्ण पिशाचनी निम्न कोटि की साधना है, यक्षिणी लेवल की साधना है। इसमें केवल आपके भूतकाल का पता लगता है ज़्यादातर।
भविष्य के बारे में कर्ण पिशाचनी विफल हो जाती है, फेल हो जाती है, कर्ण पिशाचनी नहीं बता पाती है। लेकिन अगर कोई पंचांगुली सिद्ध कर ले तो उसको वास्तव में अतीत का, आज का और आने वाले कल का बहुत अच्छे तरीके से वो खुलासा करने लगता है। इसका एक विशेष मंत्र होता है, इस साधना को करने का एक विशेष प्रकार का समय होता है, इस साधना को करने से एक विशेष प्रकार का स्तोत्र होता है और उसका विशेष प्रकार का यंत्र बना करके साधक अपना चंद्र बल देख करके साधना को प्रारंभ करता है। चालीस दिन या अधिकतम छह महीने के आसपास इस साधना को सिद्ध होने में लग जाते हैं। लेकिन मेरे दर्शकों, बिन गुरु के कभी कोई इस प्रकार की तीक्ष्ण साधना, हालांकि ये सौम्य साधनाओं में गिनी जाती है, लेकिन किसी भी प्रकार का बड़ा अनुष्ठान बिना गुरु की आज्ञा के सफल नहीं होता। तो यदि आपके मन में है आप इस प्रकार की किसी विशेष दैवीय साधना को करें, उसके लिए आप किसी विशेष गुरु से मार्गदर्शन लें, उसके बाद इस प्रकार की साधनाओं में आप आगे बढ़ेंगे तो आपको लाभ मिलेगा। यहाँ मुझे नाम याद आता है फ्रांसीसी कीरो का, ठीक है। भारतवर्ष में तीन वर्ष तक ये जनाब रहे। इनकी लाखों पुस्तकें आपको मार्केट में मिल जाएंगी पामिस्ट्री के ऊपर। फ्रांस से आकर के भारत में उन्होंने एक सिद्ध सन्यासी से, हालांकि बहुत इतिहास उनके बारे में बताया जाता है, कोई कहते हैं दस साल रहे, कोई कहते हैं पाँच साल रहे, लेकिन ये तय था कि उन्होंने भारत के ही विशेष सन्यासी से पांचांगुली साधना को सिद्ध किया था। तभी तो वो पर्दे में छिपे व्यक्ति के हाथ बाहर निकलवा करके भी कह देते थे कि ये एलिजाबेथ का हाथ है, ये महारानी विक्टोरिया का हाथ है, ये पुरुष का हाथ है, ये महिला का हाथ है, बहुत सारी चीज़ें। और पांचांगुली विद्या की विशेषता और उसके संपर्क में आने से ही वो विश्वविख्यात हो गए। अब हो भी क्यों ना जाए, कोई व्यक्ति आपका भूतकाल बता दे, उसी में हम लोग सोच लेते हैं इनको कैसे पता लगा। हालांकि भूतकाल बताना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, हस्तरेखाओं में सब होता है, लेकिन आपका आज बता दे और आपका आने वाला कल बता दे तो व्यक्ति तो बहुत बड़ा आश्चर्य में पड़ ही जाता है ना। तो मेरे दर्शकों, ये साधना विशेष काल में की जाती है, विशेष यंत्र के सानिध्य में की जाती है और विशेष मंत्र के माध्यम से की जाती है। हमने सिर्फ मात्र हमारा उद्देश्य था कि पंचांगुली साधना क्या होती है और इसको सिद्ध करने से क्या लाभ होता है। तीनों कालों को बताने वाली ये साधना मानी जाती है। ऐसे ही हम लोग कहते हैं, शास्त्र कहते हैं, ऋषि कहते हैं, जब आप प्रातःकाल उठते हैं उठते सबसे पहले अपनी हथेलियों को देखा जाता है और एक मंत्र पढ़ा जाता है, कराग्रे बस्ते लक्ष्मी कर मध्य सरस्वती कर मूले स्थित विष्णु प्रभाते कुरु दर्शनम। मेरे हाथ में माँ सरस्वती हैं, मेरे हाथ में माँ लक्ष्मी हैं और मेरे हाथ में भगवान विष्णु विद्यमान है। तीनों महान शक्तियों का मुझे शुभ आशीष प्राप्त हो रहा है। ऐसी भावना के साथ हम जब अपने हाथ को देखते हैं और हथेलियों को रगड़ करके चेहरे पर मलते हैं तो प्रतिदिन एक ओज तेज की वृद्धि हमारे ऊपर होती है। समझे आप? मंत्रों में और आस्था में बहुत बड़ा सामंजस्य होना चाहिए। आपका मंत्र शुद्ध हो, आपकी आस्था उससे भी ज़्यादा कहीं बलवान हो, तो देव देवता सिद्ध होते देर नहीं लगती। यदि जीवन में आप चाहते हैं इस प्रकार की गुह्य साधना करना, तो उसके लिए देखो सबसे पहले अपने अंदर के विकार हमें मारने पड़ते हैं। ये भी ना समझ लें कि साधना एकदम सिद्ध हो जाएगी, ऐसा भी ना समझ लें आप, समय लगता है। किसी भी गेहूं की बाल को पकने में समय लगता है, पेड़ के ऊपर फल पकने में समय लगता है, ऋतु आने में समय लगता है। एक व्यक्ति को जब बच्चा होता है ए बी सी डी से लेकर के अल्फ़ाबेट तक और वहाँ से नर्सरी केजी के सफ़र से बीएससी एमएससी तक जाने में समय लगता है। ऐसे ही जब आप साधनाएं करते हैं, उन साधनाओं को साधने में समय लगता है। ठीक है, तो आप, मेरा यही शुभ आशीष है, आशीर्वाद है कि आप भी इस प्रकार की बहुत सारी दिव्य साधनाओं में आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन किसी योग्य गुरु का निर्देशन और उनके गाइडेंस में आप ये सब करेंगे तो आपको उचित परिणाम अवश्य मिलता है। ये निश्चित है। ये साधनाएं आज भी मौजूद हैं और इनके परिणाम आज भी शुभ फल देते दिखाई देते हैं। जी।
देखिए दर्शकों, अगर हम जानने समझने बैठे हैं ज्योतिष की गहराइयों में और गहनता से अगर देखें तो कितना कुछ है। आज आपने पंचांगुली साधना के बारे में जाना, उसके लाभ के बारे में जाना, इसी तरह की और महत्वपूर्ण जानकारी अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाकी शर्मा जी का मार्गदर्शन प्राप्त करना चाहते हैं, व्यक्तिगत तौर पर उनसे मुलाकात करना चाहते हैं तो आप संस्थान में कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, पर्सनल अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। या वो लोग जो कहीं दूर दराज रहते हैं, मुलाकात नहीं कर पा रहे किसी न किसी रीज़न से, तो ऐसे में वो कॉल अपॉइंटमेंट ले लें। कॉन्टैक्ट करने का समय रहेगा सुबह दस बजे से लेकर शाम के छः बजे के बीच में। चलने की दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
भगवान से जुड़ो और भगवान को से जुड़ने का जरिया आपने बताया, बहुत अच्छा लगा, बहुत धन्यवाद। और सनातन धर्म को जिंदा रखने के लिए आप जो प्रयास कर रहे हैं बहुत सराहनीय है। हम लोग को मौका मिला है, हम लोग भाग्यशाली हैं जो आपके करीब आने का हम लोग को मौका मिला है।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना न भूलें।